हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक अलग रेसिपी लेकर आई हूँ, यह हम सभी की तो बहुत ही फेवरिट है, पर जब भी हम इसे घर पे बनाने के बारे में सोचते हैं, तो हम सोचते हैं कि यह बहुत ही लंबा प्रोसेस है, बहुत ही महनत वाली काम है, या फ कुछ नहीं है दोस्तों आप घर फी विताफ ओवं या तो इस वेताफ भी आप इसे बना सकते हो बहुत ही आसान तरीका है बनाना अब घर पर जब चाहो इसे बना सकते लिख उएगळेन्स जो आपके घरों पीके रहती है उसी से बना सकते हो बहुत ही आसान है, बच्चों को अब जब चाहो तक खिला सकते हो, आपको मार्केट भी नहीं जाने पड़े ही, तो चलिए हम यह रेसिपी आपको बताएंगे, आसान से तरीके से, आप इसे स्टार्ट टो एक्स, जरूर फॉलो की जिए लग कैसे बनाने हैं, तो हमने यहां सबसे पहले एक बोल लिया है, उसमें हमने 3 टेबल स्पून लिए हैं, मतलब दूद लिया है, इसमें हम ले रहे हैं, वान टेबल स्पून शुगर, आप चाहो तो यहां पे पाउडर्ट शुगर भी ले सकते हो, इसे अब अच्छे से मिक्स कर लीजेगे, अगर आप यहां हमने यहां पे लिया है, इसे अच्छे से आप मिक्स कर लीजेगे, और इसे ढख कर कम से कम 15-20 मिनिट के लिए रख दीजेगे, अगर आपके पास इस्ट नहीं है, तो मैं आपको और एक अल्टरनेटिव सलेशन यह दूँगी, कि आपको इस्ट के बिना भी आप विजा घर पे आसान दरीके से बना सकते हूँ, तो यहां पे मैं एक बड़ी सी बरतन ले ली हूँ, एक बोल टाइप की ले ली हूँ, उसमें में ले रही हूँ हूँ, दो कप रिफाइन फ्लो, यह लाइट के बदी से आपको अच्छे से देखने रही है, सौरी, इसके लिए मैं माफ नमक, आपको यहां पे थोड़ा ही लेना है, बहुत ज्यादा नमक नहीं लेना है, क्योंकि हम यहां पे फिज्जा सौर्स अगरब हाथुच अपलाई करने वाले हैं, तो उस अभी में थो नमक होती है, तो फिर हमने यहां पे नमक लेने के पाद, इसमें जो मैंने एस्ट आपको अच्छी से मिक्स करना है, ताकि इसमें कोई लंक्स ना रहे, अच्छी से यह मिक्स हो जाए, और अगर आपके पास इस्ट ना हो, तो एक दूसरा सल्यूशन यह है, कि आप दो टेबल स्पोनी आप एक खट्टा दही लीजिए, या एक दिर या दिर दो दिन की यहा जमा कर रहते हैं, वह दही लीजिए, बहुत जादा खट्टा ना भी वह तो चलेगा, फिर उसमें हमको थोड़ा सा चीनी देना है, पाउडर शुगर, फिर उसमें आपको लेना है, हाफ से भी कम बेकिंग सोड़ा, हाफ से भी कम चमच, हमें लेना है बेकिंग पाउडर, इसे उसके अगे इस्ट ना हो, तब यह सारी चीजों से भी अबना सकते हैं, फिर हमने यहां पर लिया है, दो चमच रिफाइंट ओल, जो हम खाना बनाते हैं, वह बनाते हैं, इसमें आपको ज्यादा तेल नहीं लेना है, आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे, हम अपने ह तो फिर हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, इसे हम अच्छे से और मिला ले रहें, आप एक साथ बहुत ज्यादा पानी मत लीजे, क्योंकि बहुत ज्यादा पानी देने से या हो सकता है, कि आपको क्वांटिटी समझ में ना हो, इसे अप एक्स्ट्रा पा पानी डालते हुए, इसे आपको अच्छे से सॉफ्ट, बहुत ज्यादा सॉफ्ट नहीं ही गुंदना है, इक मेडियम सॉफ्ट डोव आपको यह गुंदना है, हम जैसे चपाती या तो फिर हम पूरिया बनाते हैं, उसके लिए हम जैसे आटा जैसे गुंदते हैं, सेम मेडा को भून लिए है, आपको देखे बहुत ज्यादा भी यह सॉफ्ट नहीं है, पर हम मेडियम सॉफ्ट है, फिर हम इसमें थोड़ा सा तेल ले लिए है, तेल से इसका अच्छे सा मैश कर लेने के बाद इसे और भी सॉफ्ट बनाने के लिए, हम इसे और थुवे देर के लिए खुण लिए है, अप इसे हम ढख कर कम से कम 2-3 घंटा याद रखे, कम से कम 2-3 घंटा नहीं है, अदेखे, हम नहीं और थोड़ी देर के लिए इसे हम जोब लेंगे, ताकि यह और भी सॉफ्ट हो, हमारी जो बेस बनेग, बहुत ही अच्छी हो, तो इससे वज़े से में और थोड़े देर के लिए गुम देठी तो हमने जितना जो कप की जो हमने आए हैं पे में अपे मैदा गुमना है इसको हम फोर इक्वल पोजिशन में डिवाइट करेंगे क्योंकि मैं यहाँ पर स्मॉल साइज आप बोलो तो यहाँ पर में में इसमॉल साइज भी अपमे मेरी बहुती च्योटी है इसके वजे से मैं मीजी टेना मीरी मारीज़ अगर अगर आप बड़ी बनाने या मेद्व साइज की बनाने है आप इसे दो एकवल पोस्जन से भी डिवाइड करके बना सकते हैं यह कूर्छन हैं उसको मैं रखने तो एक अलगर रख रहे पुझ सबसे पहले अच्छे से रोल खहके की आटा बहुत ही क्रंची होगी अगर आप मैदा से भी बना सकते हो पर मैं आप लोगों को सर्जिस्ट करों में आप यहां पे कॉन लोड लीजे तब आपकी जो बेस बनेगी बहुत ही अच्छी बनेगी अपको खाने में बहुत ही मज़ा आएगा तो देखे मैं यहां पे एक स्मॉल वाली पूरी के शेप में उस तरीके से बना ली बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं बहुत ज्यादा पतला भी नहीं करना है तो आपको यह कुख होने में टाइम लगेगा और अच्छी से बनेगी भी नहीं तो इसलिए मैं पूरी हल्की पतली मतलब उस शेप में मैं बना चुकी हूँ फिर हम एक स्पोग के हल से में थोड़े से प्रिक कर ले ताकि यह फूले ना और यह अच्छे से अंदर से पॉक जाए तो देखे मैं इस तरीके से हर एक साइड में मैं अच्छे से मैं प्रिक कर ले रही हूं ताकि कहीं से कोई भी पुलने की चांसे ही ना हूँ फिर हमने मैं एक पान ले लिया है उसे मेडियम फ्ले में उसे कोप करेंगे जो शीट हम जो छोटी वाली जो शीट बनाए है इसे हमको अच्छी से कोप कर लेना है आपको दोनों साइट में कोप कर लेना है आपको तब तक को करना है जब तक एक slight golden color की वो color ना आ जाए तब तक आपको इसे cook करना है आपको बहुत ज्यादा देट तक किसे cook करने के जरुवत नहीं है क्योंकि हम इसमें second step जो है तक फिर ये पकेगी तो आपको जस्ट फलका golden color जब तक ना आ जाए आपको तब तक इसे आपको cook करना है तो जैसे मैं यह कर रही हूँ उसी तरीके से बाकी चारों की one-third portion वाली बॉल्स को में same as the details बना लोगी फिर जब तक वो बन रहा था मैंने यहां पी कढाए में थोड़ा सा नमग देकर एक छुटा सा मेरी पस बोल था उसको रखकर में यह pre-hit होने के लिए रख दी देखिए चारों के लिए सेम राउंड शेप बॉल की जो मतलब बॉल जैसे बनाते हैं यह बड़ी वाली रोटी साइस के में बना ले रही हूं इसे भी आपको बहुत जादा मोटा नहीं रखना है अब हलका सापू मतलब पथली साइस में ही पथली रखना है इसे भी मैं फोके अगर फूल तो इसमें वेजिस बगेरी कौन गड़ा देने वाले हैं यह अच्छे से इसमें फिट हो जाया यह बहार ना निकल अगर फूल जाएगे ना तो यह सारे हमारी जुछ यह सारी ठीक से फिटने हो पाएगे तो फे देखे इसमें हम थोड़ा सा चीज ले रहे हैं ग मेरे पास ग्रेटर चीज थी यही मैं यूज कर दूए और फिर मैंने कुप किया हुआ जो छोटी साइस की जो हमने शीट बना के रखे थे वह इसके अपर मैं रख चुकी हूँ और बड़ी चपादी जो बड़ी शीट है उसके कॉरनर्स में मैं थोड़ा थोड़ा पानी लग ताकि यह जो चीज हम दिये हैं यह मेर्क होकर बहार ना निकले और अच्छे से यह अंदर से खुक हो जाए और विज़ा की पेस्ट अमेजिंग होकर बहार आए और बच्चों को यह बहुती पसंद आ जाए तो चलिए बहुत हो गया तो हम यह पी सील कर लिया है इसे अच् नेक्स चेप है इसे हम प्रिक कर ले रहे हैं ताकि यह भी हमें मतलब पुल है अच्छे से कुरंची में ही यह जो बेस है वह कुरंची कुरंची रहे अच्छी रहें तो फे देखे हमें यहां पर समारा बन चुता है उसके बाद हमें आपे लिया है पिज़ा सॉस अगर आप यहां पी प्लें टोमेटो सॉस केचप जो भी है बच्चों के तुपाती आइन बच्चों तो हमेशा यह पसंद करते हैं तो इघर पे तो हमेशा रहती है अगर आपके प्याफास पीज़ा सॉस ना हो और अल्टरनेटिव है कि आप यहां तो सेज्वन सॉस चिली सॉस को मिक्स अप करके भी आप यहां पे लगा सकती हूँ जैसी आपकी मर्जी अपकोई भी यहां पे सॉस लगा सकती हूँ फिर उसके उपर से मैं फिर से थोड़ा सा ग्रेटेड चीज दे दी हूँ क्योंकि हम यहां पी बना रहे हैं चीज बॉस्ट कॉन पिज़ा तो हमें इ प्रिंक हैं अप पौर्ण खुम आप में प्रुमटी और उसक देड़ा सकते हुआ हैं जो इpic बीड़ा सबने लगा सकते हूँ तो मेरे पछ कुछ गयाम नुदू खुन tie हुआ हैं फिर कुंकि अखने अगय को शनी ही अवैग संदिनों के भी बाशसिक्त मैं वोभी बॉ लेकर बोल करके कॉब्स करें अगर अगर अब कोह हैं प्टावत अगर आप कोई हाँ motorcycle अँश बैप कोई है method खोल्चे वताऊ है हम पर जाब यह बहुते पेज़ा नौ suggests मुद्हा ना कर दो तो दीखे हमारा यहां पे पिज़ा हमें असट कर लिया है फिर हम इसमें दे रहें पिज़ा सेजनिंग अगर आपके पास यह पिज़ा सेजनिंग ना वो तो आप इसे एंवोईड की जिए इग्नोर कीजी अब इताउट पीज़ा सेजनिग यह बहुत ही बनाएगी इतनी टे तो हमने यहां पे पिज़ा सेजिंग दे दिया फिर हमने यहां पे एक प्लेट ले लिया है जिसमें मैं पिज़ा सेट करने वाली हूँ उसे मैं थोड़ी बटर से मैं ग्रीस कर ले रही हूं ताकि यह हमारी पीज़ा की बीज इसमें चिपके ना और यह अच्छे से कुख हो तो हम यहां पे प्लेट को मैं अच्छे से ब्रीज कर ली हूँ और जो मैं यहां पीज़ा उनकोग्ड है इसके उपर रख चुकी हूँ रखने के बाद इसमें जैसे कि मैं पहले ही पैन को प्रीहीट करने के लिए रख दी अब इसमें वो प्लेट को मैं ठीक से पर दोगी आप यहां पर ध्यान से रखेगा क्योंकि हमारे पैंट अरोड़ी बहुत ज्यादा गरम है तो अपना ध्यान रखते हुए से अप रखेगा प्लेट और यह हमने इसे कुप होने के लिए रख दिया तो कम से कम 15-20 मिनिट के लिए मेडियम फ्लेम में या तो आप मेडियम तो ह हाई फ्लेम में भी रख सकते हो पर हाई फ्लेम में ना रखे अगर बेस अगर बहुत ज्यादा पंग जाया तो यह नीचे से जल जाएगी तो कि हमारे यहां पेजा बनकर रेडी हो चुका है अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्स्क्राइब भी कीजेगा थैंक् में कहाते हुत जया जया झाम हां हुत ञाय हुती को